कि मैं पैसेज टू पैसेज पढ़ूंगा, जैसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेके कुरैश तक मैंने एक पैसेज पढ़ा, फिर इसकी मैं उर्दू ट्रांसलेशन करूँगा। उसके बाद मैं आपको इसमें जो हार्ड वर्ड आएंगे ना उनके मायने बताऊँगा, तो आप लोग उसके उसको लिख लीजिएगा, ठीक है। चलें शुरू करते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, peace be upon him, the Prophet of Islam, was born in 571 AD at Makkah. He belonged to the noble family of Quraysh. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पीस बी अपॉन हिम, यहाँ इंग्लिश में दुरूद पढ़ना है तो आप उर्दू में ही पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम के पैगंबर हैं। वो पैदा हुए पाँच सौ पाँच सौ इकहत्तर A D after the death of Hazrat Ibrahim, after the death of Hazrat Isa अलैहिस्सलाम, मक्का में। वो ताल्लुक़ रखते थे मुअज़्ज़िज़ कुरैश के घराने से। दूसरा पैसेज जो है हमारे पास ये है कि our Holy Prophet Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम is the last of the prophet. The Quraysh used to worship idol and did not believe in one God. इसकी उर्दू जो है ये है कि हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लास्ट आखिरी नबी हैं और कुरैश जो हैं कुरैश जो हैं वो इबादत किया करते थे मूर्तियों की और नहीं भरोसा करते थे, यानी नहीं यकीन रखते थे एक खुदा में। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम asked the Quraysh not to worship their false god. He told them that he was prophet of Islam and asked them to worship the one and the only true God. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कुरैश से कहा कि नहीं इबादत करो अपने झूठे खुदाओं की, और उन्होंने कहा कि वो अल्लाह के नबी हैं, एंड आस और उनसे कहा कि नहीं इबादत करो और सिर्फ इबादत करो एक अल्लाह की, यानी अल्लाह की तरफ इबादत करने का कहा, यानी सच्चे खुदा की। यहाँ पे वर्शिप के मायने जो हैं वो इबादत के हैं। अगला पैसेज जो है वो हमारे पास ये है कि most of them refuse to accept Islam, they thought they thought that by purchasing by preaching Islam he was against their God and their ancestor. They oppose this new faith and their bitter opposition caused the Prophet sallallahu alaihi wasallam much agony and lots of trouble. तो उनमें से बहुत बहुतों ने इनकार कर दिया इस्लाम कबूल करने से, और उन्हें लगता था कि तबलीग इस्लाम से तबलीग इस्लाम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़िलाफ़ हैं उनके खुदाओं के और उनके आबा व अजदाद के। वो ख़िलाफ़ हो गए इस नए अकीदे के और ख़तरनाक दुश्मन और ख़तरनाक दुश्मन बन गए, और जिस दुश्मनी की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ें और बहुत ज़्यादा परेशानी इस परेशानी हुई। चलें अब इसमें हार्ड वर्ड देख लेते हैं। रिफ्यूज़ का मतलब इनकार करना, एक्सेप्ट का मतलब कबूल नहीं करना, थ्रो का मतलब होता है सोचना, और प्रीचिंग यानी तबलीग करना। प्रीचिंग के मायने होते हैं तबलीग करना, और बाकी तो आप लोगों को बताओ एंसेस्टर के मायने होते हैं आबा व अजदाद, और अपोज के मायने होते हैं अपोजिशन, मा नहीं मानना, फेथ के मायने होते हैं अकीदे के अकीदे के, और बिटर के मायने होते हैं सख्त।
और अपोजिशन यानी मुखालिफ, जैसे आपने सुना होगा सेनेट की अपोजिशन है। कॉज यानी वजह, वजह बन गई थी ये अपोजिशन। और बहुत तकलीफ़ यानी तकलीफ़, शदीद तकलीफ़ और बहुत ज़्यादा परेशानी दी। अगला पैराग्राफ जो है वो हमारा, अगला जो हमारे पास पैसेज है वो ये है कि their opposition to Islam become so fierce and terrible that he had to ask the believer to migrate to Medina in 622 AD. The Prophet, peace be upon him, sallallahu alaihi wasallam, himself accompanied by this faithful friend Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala migrate to Medina. This event is known as this event is known in history as a Hijrah. ये जो मुखालफीन थे इस्लाम के लिए बन गए बहुत खूनरेज़ और ख़तरनाक, जिसकी बिना पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहना पड़ा अपने मानने वालों को कि वो हिजरत करें मदीना, हिजरत करें मदीना। और ये इन, इन लोगों ने हिजरत करी, इन लोगों ने जो हिजरत करी वो करी 622 आफ्टर द डेथ ऑफ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। प्रॉफिट यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मौजूद थे उनके ईमानदार और वफ़ादार दोस्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक, और ये भी माइग्रेट कर गए मदीना। ये जो तारीख़ी वाक़या है हिस्ट्री में कहलाता है हिजरा। चलें तो अ-, अ-, अगला पैसेज जो हमारे पास ये है कि in Medina the Prophet peace be upon him founded an Islamic society based on the three principle that all power belong to Allah, Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम in his prophet and all Muslim are brother to one another one another. तो मदीना में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कायम की ऐसी सोसाइटी जिसकी बुनियाद रखी गई तीन उसूलों पर कि सारी पावर अल्लाह को बिलोंग करती है, यानी अल्लाह की तरफ है, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके रसूल हैं, और तमाम मुसलमान भाई हैं आपस में। यहाँ पर जो है फाउंडेड का मतलब है कायम करना और बिलोंग का मतलब है ताल्लुक़ रखना, यानी सारी पावर अल्लाह ताला से ताल्लुक़ रखती है। अगला जो पैसेज है वो हमारे पास ये है कि he raise women from the status of chattel to complete legal qualities with man. आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उठाया औरतों को, उठाया औरतों का स्टेटस और दिए उनको हुकूक कानूनी तौर पर हिस्से जायदाद में। यहाँ पर चैटल के मायने जो हैं वो हैं हमारे पास जायदाद के, तो चैटल के मायने होते हैं जायदाद के, और लीगल के मायने होते हैं कानूनी शरई, और क्वालिटीज़ के मायने होते हैं देना, सही है। तो मुझे उम्मीद करूँगा आपको समझ में आया होगा। तो हार्ट वर्ड के मायने ज़रूर लिख लीजिएगा। चलें चलते हैं अपने अगले पैराग्राफ की तरफ, अपने अगले पैसेज की तरफ। He made people to live with faith, sincerity and honest dealing and for the first time in history made universal human brother, brotherhood a faith and principle of common law.
This support and guide in all that work was the Quran. अब इसकी उर्दू जो है वो हमारे पास ये है, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बनाया, लोगों को सिखाया, यानी लोगों को रहना अकीदे के साथ, सदाकत के साथ और कारोबार सिखाया और ईमानदारी के साथ करना। ये पहली बार था तारीख़ में कि बना यूनिवर्सल यानी आलमगीर भाईचारा। और ये जो ये जो फैक्ट और ये जो फैक्ट और ये जो प्रिंसिपल्स थे यानी ये जो उसूल थे,
आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इन तमाम कामों की ताईद और रहनुमाई कुरान मजीद से थी।
चलें चलते अपने अगले पैसेज की तरफ। In the tenth year of Hijrah the Prophet together with his follower want to perform Hajj at Makkah. हिजरत के दसवें साल में आप सल्लल्लाहु ताला वसल्लम अपने फॉलोअर के साथ हज करने के लिए गए मक्का। यहाँ फॉलोअर्स के मायने जो हैं वो हैं मानने वाले के, और वेंट के मायने जाना और परफॉर्म के मायने करना। सही है, अगले पैसेज की तरफ चलते हैं। On this historic occasion he address a very large gathering of Muslim on Mount Arafat. This address prove to be his last Hajj यानी sermon. In this sermon he once again repeated the message of Islam.
इस तारीख़ी मौके पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जबल अरफ़ात पर मुसलमानों के बड़े मजमे से ख़िताब फ़रमाया।
आप वसल्लम ने बताया कि ये शा ये उनका आखिरी हज होगा और इस हज में आप वसल्लम ने एक और बार इस्लाम का जो पैगाम था उसको दोहराया। यहाँ पर जो ओकेजन के मायने हैं ये वाक़ये के मायने यानी किसी मौके के मायने, ख़ास मौका, एड्रेस यानी ख़िताब करना। देखिए यहाँ भी आ रहा है, यहाँ पर एड्रेस की थर्ड फॉर्म आ रही है, यहाँ पर एड्रेस की फर्स्ट फॉर्म आ रही है। और प्रूफ मतलब बताया, साबित किया कि ये आप वसल्लम का आखिरी हज होगा। आप वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में एक और एक ही हज किया जो पहला और आखिरी हज हुआ। सही है। आप वसल्लम फिर ये अगले पैसेज की तरफ चलते हैं। He said there is no God except Allah, he is the only God, no one share his authority and power, he fulfil his promise and help his prophet against the forces of evil. अब इसकी उर्दू जो है वो ये, कोई खुदा नहीं है अल्लाह के अलावा, अल्लाह ताला ही वाहिद खुदा है और कोई शरीक नहीं है उसके इक़्तिदार में और ताकत में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा कर दिया, अल्लाह ने पूरा कर दिया अपने वादे को और मदद की हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईवल्स यानी अगेंस्ट ईवल्स की यानी बुरी ताकतों के ख़िलाफ़। अब यहाँ पर जो एक्सेप्ट है इसके मायने हैं अल्लाह के अलावा, अलावा के मायने हैं he is the only God, अल्लाह सिर्फ वा, वाहिद खुदा है। और शेयर्स के मतलब होते हैं बांटना, कोई नहीं ताल्लुक़ रखता यानी बांटना, ताल्लुक़ रखना। फुलफिल के मायने होते हैं पूरा करना और प्रॉमिस के तो आपको मायने पता ही है, वादा करना होते हैं। चलें चलते हैं अपने अगले पैसेज की तरफ।
O people, listen to me carefully. We may not have the opportunity to meet again in such as assembly after today. He quoted a verse from the Holy Quran and said, Allah say no, O man, Allah say, O mankind, we created you from a male and female and made you into tribes and nations so as to be know one from the other. ओ, ओ लोगो सुनो मुझे ध्यान से, शायद आप तुम्हारा शायद हम हमारे पास मौका नहीं होगा दोबारा मिलने का, क्योंकि आप वसल्लम ने पहले ही फरमा दिया था ये हमारा ये उनका आखिरी हज है। और इस तरह की दोबारा मजमे से ख़िताब करने का, यानी असम्बली यानी मजमा या फिर यानी एक सेमिनार। तो आफ्टर टुडे आज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हवाला दिया आयत से अल्लाह के कुरान से कि अल्लाह ने कहा कि ओ मैनकाइंड, ओ इंसान, मैंने तुम्हें बनाया एक मर्द और औरत से और बांट दिया तुम्हें ट्राइब्स यानी बांटना नेशन में, ताकि तुम्हारी पहचान हो सके। अगला जो पैसेज है वो जो है हमारे पास ये है कि and in the eye of Allah the most righteous is the most honourable among you in the light of this verse. No Arab is superior to non Arab. इसकी उर्दू जो है वो ये है कि अल्लाह की अल्लाह के नज़दीक वही ज़्यादा
सबसे ज़्यादा इज़्ज़त वाला वही है जो ज़्यादा मुत्तकी है।
आयत की नज़र में कोई अरब इस सुपीरियर यानी किसी अरब को फ़ौकियत हासिल नहीं है किसी नॉन अरब से। यहाँ पर राइटियस जो है इसका मतलब होता है मुत्तकी और ऑनरेबल यानी इज़्ज़तदार। तो अगले पैसेज में फरमाया गया no nor is a white man in any way better than a black man. नहीं गोरा आदमी यानी जो गोरा होता है, गोरा आदमी इज़्ज़तदार है किसी भी तरह ब्लैक मैन से, सिर्फ सिर्फ तकवा को छोड़ के यानी राइटियस को छोड़ के। तो अगला पैसेज जो है वो हमारे पास ये है कि सिर्फ अच्छाई बनाती है इंसान की उसे दूसरे से आला, किसी तमाम इंसानियत को पैदा किया गया आदम अलैहिस्सलाम, तमाम इंसानियत औलाद, तमाम इंसान औलाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की और आदम अलैहिस्सलाम को बनाया गया मट्टी से। और अगला पैसेज जो है वो हमारे पास ये है कि I therefore crush under my feet all a false claim to greatness and superior founded on blood or wealth. आप वसल्लम ने इसमें फरमाया कि मैं
इसलिए मैं इन तमाम झूठे दावों को जिनके मुताबिक बड़ाई और बरतरी का मेयार खून या दौलत हो, अपने पाँव तले रौंदता हूँ।
पहले जो है आपको पता है ना, आप वसल्लम के दौर से पहले जो इज़्ज़त थी ना वो उसी की होती थी, या जो अच्छे कबीले से ताल्लुक़ रखता था या जो अमीर होता था, तो इसीलिए वेल्थ और ब्लड कहा गया। और यहाँ पर सुपीरियर का मतलब है अज़मत, फाउंडेड मतलब ग्रेटनेस का मतलब है अच्छाई। तो चलते हैं अपने अगले passage.
He further said, O people, a Muslim is another Muslim brother and all Muslim are brother among themselves. आपने मज़ीद फरमाया कि ओ इंसानों, तमाम मुसलमान आपस एक दूसरे मुसलमान के भाई हैं और तमाम मुसलमान एक आपस में भाई भाई हैं। इस पे देखें बहुत ज़ोर दिया गया, भाई भाई इसीलिए कहा जाता है कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा तफरीक है, मतलब आपस में लोग लड़ते रहते हैं मुसलमान होने के बावजूद भी। तो इसीलिए इस बात को ऊपर जोर दिया गया कि तमाम मुसलमान आपस में भाई हैं और आपस में मत लड़ो। चले चलते अपने अगले पैसेज की तरफ। Finally he said, I have given you the message of Allah. I am leaving among you a thing which will guide you. If you act according to it, you will never go wrong in uh, this is holy book of Allah. आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं तुम्हारे दरमियान, मैंने तुम्हें दे दिया है मैसेज, दे चुका हूँ मैसेज अल्लाह का, यानी जो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाने का कहा था वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया था हिज्जतुल विदा से। और मैं तुम्हारे दरमियान छोड़ा जा, छोड़े जा रहा हूँ वो चीज़ें जिस पे अगर तुम, जिस, जिसके मुताबिक अगर तुम अमल करोगे तो कभी भी गलत नहीं होगे, और वो अल्लाह की किताब है। अगला पैसेज जो है हमारे पास वो ये है कि Although the Prophet peace be upon him is no more with us, we have, we have the Holy Quran to give us guide. We should read it daily and try to understand what is teach. If we make a habit of act, acting according to it teaching, according to its teaching, we will very soon achieve our former greatness in the world. इसी जबकि इसीलिए आप अगर हम आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अब हमारे दरमियान नहीं हैं, मगर हमारे पास है कुरान टू गिव अस गाइडेंस, हमारी रहनुमाई के लिए, तो हमें पढ़ना चाहिए रोज़ाना इसे और समझना चाहिए और इसकी तालीमात को। इफ़ वी एक्ट, अगर हम बना ले आदत अमल करना इसकी तालीमात के मुताबिक, अगर हम जो भी काम करें इसकी तालीमात के मुताबिक करें, we will very soon achieve, हम बहुत जल्दी हासिल कर लेंगे हमारी दोबारा वो जो हमारी अज़मत थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, वो दोबारा हासिल कर लेंगे अगर हम कुरान और सुन्नत पे चलते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। मैंने वर्ड टू वर्ड भी इसको डिफाइन करने की कोशिश की है, मतलब जो वर्ड टू वर्ड लिखा हुआ है, वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन की है मैंने इसकी, और हार्ड लफ्ज़ के मायने भी बता दिए हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा।